असलाम लेकुम प्यारे वीवर्स, अमीद करती हूँ कि आप ठीक होंगे, अलहम्दुलीला मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, जी तो आज का दस्तरहान है थोड़ा सा हट के, डिफ्रेंट और प्यारा सा, ये है पिंग कलर का, कोल्ड कलर का और वाइट कलर का, और अच्छे- पूलों का दस्तरहान, जी आप कुछ समझ ही होंगे, बैलून को देखके, के दस्तरहान लग रहा है, बर्दे का दस्तरहान, जी बिल्कुल, मेरी फ्रेंट की बेटियों की बर्दे थी, तो उन्होंने मुझे बोला, के आप आएं, और आके हमें, एक सालगिरा का प्यारा सा और खुबसूरत सा पिंक कलर का, गोल्ड कलर का और वाइट कलर का दस्तरहान से जाके दे, तो मैंने सोचा क्यों ना, उनकी मदद कर दी जाए, इस तरह से हमारा दस्तरहान भी सेट हो जाएगा, और बचियां भी खुश हो जाएंगी, जी, तो हमने काफी सारा समाना कठा कि एक रूम था, जिसमें हमें दो दिवारे मिली, एक साइड पे एक चोटी दिवार थी, चोटी दिवार के साथ हमने जो सैट अप करना था, वो केक टेबल सैट करना था, और बड़ी वाली साइड पे हमने सचा कि हम फूर लगा लेते हैं, तो हमने दोनों दिवारों को और उसके साथ हमने बनाया पिक्चर का फ्रेम जी जहां पे बच्चियां खड़ी होके अपनी पिक्चर ले सकेंगी सारा सेट अप बहुत ही डिफरनट और बहुत ही अलग किया गया था उमीद करती हूं कि आपको अच्छा लगेगा और पसंद आएगा कुछ टेबल्स के ओपर मैंने हाइट यूज की थी जो के फूड को प्रामिनट किया जा सके उन टेबल्स के ओपर छट चर्टी टेबल्स रखके गॉल्ड कलर में जो हमने काफी सारी चीज़ें यूज की थी क्योंकि उसमें ये था कि थोड़ी सी चमक आ जाएगी दस्दर्खान में और देखने में भी अच्छा लगता है मैट्स यूज की है हमने, करटन्स यूज की है हमने, एक रणर था हमारे पास सीक्विन्स वाला वो यूज किया है फिर कुछ हमने पिंक अलगे टिशू पेपर, नैपकिन्स यूज की है, स्पून्स यूज की है जो जो हमें पिंक और गोल्ड में अच्छा लगा हमने वह सारा गठा किया और इसको हमने यूज कर लिया जैसे अगर अप देखते हैं, शोल आप फूल भी है, और फूल जो कि बहुत ही प्यारे लगते हैं यूज किसी बिद्स दrachanga से जाने के लिए बहुत ही डिफिरेνट है जी तो काफी हद तक हमरे जो डिस्पले है, वह नो ह हुच्छा है हमने काफी सारी चीज़ें जो हमने सोट आट कर ली है बैल उनाच बन चुकी है हमारा केक का टेबल लग चुका है हमने जो स्वीट जाज डखने थे वो भी रखनी है गिफ्ट के लिए जो हमने एक कॉरनर बनाया था वो भी रेडी हो गया है और केक स्टेंड भी हमारा बन चुका है और टेबल की सारी सेटिंग कम्लीट हो चुकी है इस साइड पे पिक्चर्स का कॉरनर बना है यहां पे हम लोगों ने रखा है फूड का टेबल यह काफी लाउंग टेबल है दो टेबल को हमने एक अठा किया और उसको हमने बनाया फूड के लिए इसके ओपर चुट-चुट टेबल रखेगी है उनके ओपर हम क्योंके फूड गरम होगा तो इसलिए हम थोड़ा सा हाई रखेंगे ताके बच्चे हाथ ना लगा सकें तो साथ में कैंडल्स हैं फूल है और ट्रेस है नपकिन्स है सारा कुछ जो है अलमॉस्ट वो सेट हो चुका है बस हम इसको डिस्प्ले करने जा रहे हैं देखें कैसा लगता है उमीद करती हूँ आपको अच्छा लगेगा और आप संद करेंगे और इन फूचर में आपको और भी दिखाऊंगी कैसे सेट अप होंगे तो आईए मिलके देखते हैं बरते का सेट अप झाल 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 झाल